हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं बहुत अच्छी हूँ। अब मैं उम्मीद करती हूँ कि आप भी बहुत अच्छे होंगे और आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आ रही हैं। तो आज हम पढ़ेंगे opposites, मतलब किसी वर्ड का उल्टा क्या होता है। सबसे पहला है हमारा हॉट। हॉट का मतलब होता है गरम, उसका उल्टा होता है कोल्ड। मीन्स हॉट का opposite होता है कोल्ड और कोल्ड का मतलब होता है ठंडा। तो हॉट का opposite होता है कोल्ड, मीन्स गरम का ठंडा। फार, फार का मतलब होता है दूर, तो फार का opposite होता है नियर, मतलब पास। फार का मतलब होता है दूर और नियर का मतलब होता है पास, तो फार का opposite होता है नियर। ब्लैक, ब्लैक का opposite होता है वाइट। ब्लैक मतलब काला और वाइट मतलब सफ़ेद, तो ब्लैक का opposite है वाइट। बिग, बिग का मतलब होता है बड़ा और स्मॉल, स्मॉल का मतलब होता है छोटा। तो बड़े का opposite होता है छोटा, वैसे ही बिग का opposite होता है स्मॉल। फैट, फैट का मतलब होता है मोटा और थिन का मतलब होता है पतला, तो फैट का opposite होता है थिन। सॉफ्ट, सॉफ्ट का opposite होता है हार्ड। सॉफ्ट का मतलब है जो चीज़ बहुत नरम हो और हार्ड का मतलब है जो कोई चीज़ बहुत ज़्यादा सख्त हो, तो इसीलिए सॉफ्ट का opposite होता है हार्ड। ओल्ड, ओल्ड का opposite होता है यंग। ओल्ड का मतलब है बूढ़ा या पुराना, लेकिन यहाँ पे ओल्ड का मतलब है बूढ़ा और यंग का मतलब होता है जवान, इसीलिए ओल्ड का opposite होता है यंग। टॉल, टॉल का opposite होता है शॉर्ट। टॉल का मतलब है लंबा और शॉर्ट का मतलब है छोटा। टाइडी, टाइडी का opposite होता है मेसी। टाइडी का मतलब होता है साफ सुथरा और मेसी का मतलब होता है बिखरा हुआ या गंदा, इसीलिए टाइडी का opposite होता है मेसी, मीन्स साफ सुथरा टाइडी का मतलब होता है और मेसी का मतलब होता है गंदा। फास्ट, फास्ट का opposite है स्लो। फास्ट का मतलब होता है तेज़ और स्लो का मतलब होता है धीरे, इसीलिए opposite of fast is slow. Night, night का opposite है डे। नाइट का मतलब होता है रात और डे का मतलब होता है दिन, इसीलिए opposite of night is day.
बेंट का opposite है स्ट्रेट। बेंट का मतलब होता है मुड़ा हुआ और स्ट्रेट का opposite, स्ट्रेट का मीनिंग होता है बिल्कुल सीधा। सो, इसीलिए जब कोई चीज़ मुड़ी हुई है उसका opposite होगा सीधा, तो बेंट का opposite होता है straight. Up, opposite of up is down. Up का मीनिंग होता है ऊपर एंड डाउन का मीनिंग होता है नीचे, तो opposite अप का होता है डाउन। वेट, वेट का मतलब होता है गीला और ड्राई का मतलब होता है सूखा, तो वेट का opposite होता है ड्राई। इन, इन का opposite होता है आउट। इन का मतलब होता है अंदर और आउट का मतलब होता है बाहर, तो इन का opposite होता है आउट। लाउड, लाउड का opposite होता है क्वाइट। लाउड का मतलब है बहुत ज़्यादा ऊंचा आवाज़ जो हो और क्वाइट का मतलब होता है शांत, तो लाउड का मतलब, लाउड का opposite होता है क्वाइट। इनसाइड, इनसाइड का opposite होता है आउटसाइड। इनसाइड का मतलब है किसी चीज़ के अंदर, आउटसाइड का मतलब है किसी चीज़ से बाहर। हैप्पी, हैप्पी का मतलब होता है खुश और सैड का मतलब होता है उदास, तो हैप्पी का opposite होता है सैड। तो ये थे कुछ opposite वर्ड्स, मीन्स किसी वर्ड का उल्टा। I hope कि आपको ये समझ में आया है। समझ में आया हो तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।